वीवो के जितने भी V27 smartphone के यूज़र हैं, वो काफ़ी लंबे समय से वेट कर रहे हैं कि उनके स्मार्टफोन के अंदर FuntouchOS 14 Android 14 का अपडेट है, वो जल्दी देखने को मिलेगा। और मैंने भी आपके साथ में वीडियो शेयर करी थी कि दिसंबर मंथ के अंदर अपडेट है, वो रोल आउट यहाँ पर कर दिया जाएगा। लेकिन वीवो तो कुछ अलग ही नशे में चल रहा है। एक तो इतना लेट इस स्मार्टफोन के लिए अपडेट है ना, वो यहाँ पर हो चुका है और ऊपर से इन्होंने FuntouchOS 14 का अपडेट है, उसको रिलीज करने के बजाय एक नॉर्मल सिक्योरिटी पैच लेवल का जो अपडेट है उसको यहाँ पर रिलीज कर दिया गया है। तो क्या कहें हम लोग इस बात को, वीवो के जो जितने भी टीम मेंबर्स हैं या फिर जो इनकी डेवलपमेंट टीम है, क्या उनकी तरफ से FuntouchOS 14 का अपडेट है वो यहाँ पर तैयार नहीं किया जा रहा है वीवो के V27 smartphone के लिए। गाइस सभी लोग यहाँ पर वेट कर रहे थे कि इस बार जो भी अपडेट है ना वो यहाँ पर रिलीज होगा, वो आप लोगों को डायरेक्ट वीवो के FuntouchOS 14 का जो बीटा अपडेट है वो देखने को मिलेगा। लेकिन ये एक नॉर्मल सिक्योरिटी पैच लेवल का अपडेट है वो यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया गया है। अब अगर आप लोग इस अपडेट को गौर से देखोगे तो अपडेट की साइज है ना वो आपको यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिलती है और जो न्यू वर्जन फाउंड है तो ये जो वर्जन नंबर है वो भी आपको यहाँ पर डिफरेंट देखने को मिलेगा। जैसे कि कुछ स्मार्टफोन के अंदर आपको अपडेट की साइज मिलेगी 282 MB, कुछ स्मार्टफोन के अंदर अपडेट की साइज मिलेगी 394 MB और कुछ के अंदर आपको थोड़ी अलग देखने को मिलेगी। लेकिन अगर आप लोग इन वर्जन नंबर को गौर से देखोगे P D twenty two sixty nine C F, last में आपको सी एफ देखने को मिलता है और कुछ में आप लोगों को एच एफ का भी जो ऑप्शन है ना वो देखने को मिलता है कुछ यहाँ पर इस प्रकार से। तो ये ऐसे डिपेंड करते हैं जैसे कि कुछ स्मार्टफोन आपने फ्लिपकार्ट से बाई किए होंगे ऑनलाइन और कुछ आपने यहाँ पर वीवो की ऑफिशियल वेबसाइट या फिर ऑफलाइन स्टोर से यहाँ पर बाई किए होंगे। तो ये एक जो आपका डाउट है वो मैंने बता दिया है आपको। बाकी हम लोग बात करें इस अपडेट के अंदर आपको कौन कौन सी चीजें है ना वो नई देखने को मिलती है, तो बताने का तो मन नहीं कर रहा है क्योंकि यार FuntouchOS 14 update का हम भी यहाँ पर वेट कर रहे थे। लेकिन इस अपडेट के अंदर आपको दिसंबर 2023 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल का अपडेट है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। तो यार देखो मैं आपको एक ही बात बोलना चाहूंगा, वीवो की तरफ से मान लो जल्दीबाजी में अपडेट है वो यहाँ पर रिलीज कर दिया जाता है इसी वक्त और आपके स्मार्टफोन के अंदर कोई बग आ जाता है। जैसे कि कुछ समय पहले मेरे स्मार्टफोन के अंदर एक बग आया था कि जो कैमरा एप्लीकेशन है इसको हम लोग यूज करते हैं तो फोटो है ना वहां पर क्लिक ही नहीं होती है, फोन है ना वो यहाँ पे आके अटक जाता है। तो ऐसी मान लो कोई बड़ी प्रॉब्लम है वो इस अपडेट के अंदर आपको मिल जाए और आप लोग उस अपडेट से परेशान हो जाओ और फीचर्स का तो यार क्या ही करेंगे, भले ही वो फीचर्स हम लोगों को थोड़े लेट देखने को मिल जाए। तो यही कहूंगा आप लोगों को वेट कीजिए, FuntouchOS 14 का अपडेट वीवो की तरफ से जरूर से यहाँ पर रोल आउट किया जाएगा, लेकिन उसके लिए यार अपडेट को स्टेबल होना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उससे हम लोगों को यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। तो वेट कीजिए। बाकी मैं आपको एक डेट बताने की कोशिश करूं कि कब तक इस अपडेट को रोल आउट किया जा सकता है, तो यार अभी तो हम लोग दिसंबर का मंथ है उसका यहाँ पर वेट कर सकते हैं। दिसंबर की जो एंडिंग है उससे पहले पहले जैसे कि 31 दिसंबर के अप्रोक्सी अपडेट है ना वो आ सकता है। कई बार होता है एक मंथ के अंदर दो अपडेट है ना वो यहाँ पर रिलीज किए जाते हैं एक ब्रांड की तरफ से। तो ऐसा भी होता है, तो जरूरी नहीं है इस दिसंबर मंथ अब अपडेट नहीं मिलेगा, पाँच छह दिन अभी बाकी है, हो सकता है उनके अंदर हम लोगों को अपडेट मिल जाए। और मान लो अगर ये अपडेट जनवरी मंथ के अंदर शिफ्ट हो जाता है तो टेन जनवरी के आसपास ये अपडेट है वो हम लोगों को जरूर से मिल सकता है। बाकी एक्टिव रहिए हमारे इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर, जो भी अपडेट आएगा उसकी इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगा। और यार Telegram चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना, ये वीवो का FuntouchOS 14 का अपडेट Telegram ग्रुप है और यहाँ पर काफी सारे यूजर है वो यहाँ पर एक्टिव रहते हैं और जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपके साथ में एकदम क्लियर तरीके से शेयर कर दी जाती है। तो लाइक करना इस वीडियो को अगर आपको ये वीडियो पसंद आई। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।